आज के एपिसोड में हम बात करेंगे एक बहुत महत्वपूर्ण समुद्री पर्यावरणीय मुद्दे की, जो बहुत ही संवेदनशील विषय है और उसमें एक बहुत ही बड़ा अनुसंधान और विकास कार्य हुआ है, जिसके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। आज दुनिया टेक्नोलॉजी के बलबूते बड़ी-बड़ी चुनौतियों का समाधान कर रही है। जल का शुद्धिकरण करने की बात हो, यानी वाटर प्यूरिफिकेशन की बात हो, सूर्य वायु जल से बिजली बनाने की बात हो, आज दुनिया के कई देश एडवांस्ड टेक्नोलॉजी के साथ हर चमत्कार करने में समर्थ हो गए हैं। ऐसा ही काम हुआ है सागरों महासागरों की सफाई के संबंध में, जिसे चीन के वैज्ञानिकों ने अंजाम दिया है। दरअसल चीन के वैज्ञानिकों ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए ऐसी रोबोटिक मछली बनाई है जो समंदर के माइक्रोप्लास्टिक को खा सकती है और इस तरह सागरों की सफाई में अहम भूमिका निभाएगी। चीन के सिचुआन यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने इस अनुसंधान को अंजाम दिया है। 1.3 सेंटीमीटर यानी 0.5 इंच तक लंबी यह रोबोटिक मछली समुद्र के सतह की गहराई में पानी से माइक्रोप्लास्टिक निकालने का काम कर रही है। और चीन के वैज्ञानिकों का दावा है कि ये रोबोटिक मछली एक दिन दुनिया भर के सागरों से माइक्रोप्लास्टिक के कचरे को साफ कर देगी। अब बात आती है कि यदि इन छोटी रोबोटिक मछलियों को समंदर की बड़ी मछलियों ने खा लिया तो क्या होगा? तो चीन के वैज्ञानिकों ने इसे बायोडिग्रेडेबल फॉर्म में बनाया है। बड़ी मछलियां इन्हें आसानी से पचा लेंगी और उनकी सेहत पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। इन रोबोटिक मछलियों को पॉलीयूरेथेन से बनाया गया है जो बायोकम्पैटिबल है। यह रोबोटिक मछली रेडियो एक्टिव किरणों से उपचारित एक लाइट की मदद से काम करती है। काले रंग की यह मछली रेडियो एक्टिव किरणों के जरिए अपना पंख फड़फड़ा सकती है, शरीर को मूव कर सकती है। यह कदम कितना महत्वपूर्ण है, यह इसी बात से समझा जा सकता है कि यूनेप, डब्ल्यूडब्ल्यूएफ, आईपीसीसी जैसी अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरणीय संस्थाओं ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि महासागरों में प्लास्टिक की मात्रा बढ़ती जा रही है और प्लास्टिक के पहाड़ बनते जा रहे हैं। खासकर अटलांटिक ओशन में प्लास्टिक रिज एक बड़ी चुनौती के रूप में उभरा है। डब्ल्यूडब्ल्यूएफ ने भी अपनी लिविंग ब्लू प्लैनेट रिपोर्ट में बताया है कि 2050 तक समंदर में मछलियां कम होंगी और प्लास्टिक ज़्यादा। तो माइक्रोप्लास्टिक की समस्या जो बढ़ रही है, ये मरीन बायोडायवर्सिटी, समुद्री जैव विविधता को नष्ट कर रही है और आज इसके उपचार के लिए दुनिया भर के देश सक्रिय हुए हैं। कई और देशों ने भी इस मामले में ढेर सारे काम किए हैं। तो अब आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि दुनिया के कौन से ऐसे और देश हैं जिन्होंने महासागर की जैव विविधता के संरक्षण के लिए ऐसी टेक्नोलॉजीज अपनाई हैं जिसमें या तो उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया है या किसी अन्य चीज़ का इस्तेमाल किया है। जैसे अगर उदाहरण के तौर पर मैं एक बात बताऊं आपको, तो नॉर्वे ने डीप सी मिशन के लिए स्नेक रोबोट का निर्माण किया है और स्नेक रोबोट जाकर के जो डीप सी मिशन में जो भी चीज़ें लगती हैं, उपकरण लगते हैं, अगर वो टूट गए समंदर के अंदर तो उनकी रिपेयरिंग कैसे हो सकती है, उस मामले में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ऐसे और कौन से कुछ बड़े एडवांसमेंट हुए हैं टेक्नोलॉजी के फील्ड में, उसके बारे में आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। अगले कार्यक्रम के साथ जल्द ही हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।